जय मां इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। कल गुरु पूर्णिमा का विशेष पर्व है। भगवान गुरु से विशेष आशीर्वाद लेने का, उनकी सन्निधि प्राप्त करने का, उनका अनुग्रह प्राप्त करने का एक विशेष दिवस है। कल हम अपने गुरु के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना रखते हुए उनसे जन्म जन्मांतर के नाता जोड़ने का प्रयास करें। गुरुदेव के चरणों में बैठ करके मानसिक रूप से सही, स्थूल रूप से सही, जैसे मौका मिले वैसे गुरुदेव के चरणों में बैठ करके शुभ आशीष प्राप्त करें। गुरु बिन ज्ञान नहीं, ये आप सभी जानते हैं। आइए पहले आज का हम पंचांग बताएं, फिर आगे की हम आपसे चर्चा करेंगे और एक विशेष संदेश भी आपको देंगे। 12 जुलाई सन 2022 दिन मंगलवार, आषाढ़ माह शुक्ल पक्ष संवत दो हजार उनासी, तिथि त्रयोदशी और चतुर्दशी तिथि का क्षय है, इसलिए कल पूर्णिमा भी है। नक्षत्र मूल, राहु काल 3 से 4:30, दिशा शूल उत्तर दिशा। अब देखिए, भगवान गुरु से जुड़ना ये भी एक बहुत सौभाग्य की बात होती है। जब से हम जन्म लेते हैं और जब तक अंतिम श्वास लेते हैं, तब तक किसी न किसी रूप में हमें कोई न कोई शिक्षक मिलते रहते हैं। बचपन में माँ हमारी बहुत बड़ी शिक्षिका होती है। माँ तो जीवन भर शिक्षा प्रदान करती है। सर्वप्रथम गुरु इसीलिए माँ को कहा गया है। पढ़ने जाते हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट मिलते हैं, उन सबके हमें गुरु प्राप्त होते हैं। पीढ़ी दर पीढ़ी शनै शनै हम धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं, पौड़ी पौड़ी चढ़ते जाते हैं, गुरु हमें प्राप्त होते रहते हैं। जीवन में जिससे भी किसी ज्ञान की प्राप्ति होती है वो ही हमारे विशेष गुरु बन जाते हैं। भौतिक गुरु हमें अनेकों प्रकार से प्राप्त होते हैं किसी न किसी रूप में।
लेकिन आध्यात्मिक गुरु हमारा एक ही होता है, जो मैं अध्यात्म मार्ग का ज्ञान कराता है, मोक्ष के कपाट अपने वरद हस्ते हमारे लिए खोल देता है। इसलिए मेरे साधकों, आध्यात्मिक गुरु मिलना ये बहुत सौभाग्य की बात है। आध्यात्मिक गुरु समस्त प्रकार के कष्टों को, कलेशों को आपके जीवन से दूर कर देते हैं। गुरु जो सन्मार्ग की तरफ ले जाए, सत प्रेरणाएं आपको देता रहे, आपके अंदर एक शक्ति का संचार करे, आपकी हिचकोले खाती हुई नैया को बैलेंस बना दे, आपके जन्म जन्मांतरों के विकारों को धो डाले, समझे? और अब कल के दिन की बात करते हैं। जिन्होंने अपने गुरु ना बनाए हों तो आप भगवान शिव को अपना गुरु बना सकते हैं। कल से ही, कल के दिन प्रातः उठ करके भगवान शिव के शंभु के चरणों में पुष्प, दीप, धूप, दीप आदि अर्पण करना और कहना है, प्रभु हे नाथ, मेरा जीवन आपको समर्पित है, जन्म जन्मांतर में आप मेरे गुरु रहे, मुझे ऐसा शुभ आशीष शुभ वर दें, मैं आपको अपना गुरु वर्ण करता हूं। कोई भी जीवन का कार्य करें, अपने गुरु से मनी मन आज्ञा लेकर के करें। और जिन्होंने कहीं से दीक्षा लेनी है तो वो अपनी दीक्षा भी प्राप्त कर सकते हैं। और यदि संभव नहीं है गुरु के पास जाना, गुरु से मिलना, तो आप मानसिक रूप में भी गुरु वर्ण कर सकते हैं। देखो, गुरु दीक्षा के पीछे भावना का खेल होता है। आप कल के दिन जिन्हें भी अपना गुरु बनाना चाहते हैं, या तो उनके पास पहुंचे, जावें, या मानसिक रूप से संकल्प लें, थोड़ा जल, थोड़ा चावल, पुष्प किसी चम्मच में या सीधे हाथ पर हथेली में, हथेली में, और मनी मन दृढ़ संकल्पित अपने आप को करते हुए कि आज से मैं आपको अपना आध्यात्मिक गुरु बनाता हूं या बनाती हूं। हे गुरुवर, आप मुझ पर कृपा दृष्टि बनाए रखें और वह जल चरणों में छोड़ दें। धूप दीप दे करके, पुष्प आदि अर्पण करके अपने गुरु का पूजन करें। गुरु एक व्यक्ति नहीं, गुरु एक महाशक्ति है। गुरु के अंदर बैठी एक दिव्य आत्मा, हम उसकी पूजा करते हैं।
इसलिए कल का बड़ा ही अद्भुत दिन है, समझे? आप किसी भी क्षेत्र की बात करें, हर क्षेत्र में हर व्यक्ति का कोई मास्टर रहेगा, शिक्षक रहेगा, गुरु रहेगा। ऐसे ही आध्यात्मिक क्षेत्र तो बिल्कुल अधूरा है गुरु के बिना। तो बहुत अच्छे से आप अपने कल के दिन गुरु से जुड़ना, गुरुदेव का पूजन करना, गुरुदेव का आशीष ग्रहण करना, ये बहुत शुभ रहेगा। बहुत लोग, लोगों की फोन कॉल्स आई हैं गुरु दीक्षा के लिए, बहुत लोग मिलने के लिए भी आतुर हैं, इसीलिए एक समाधान सबके लिए निकाला गया है कि कल गुरु पूर्णिमा का पर्व है। कल हमारा प्रयास है कि साढ़े ग्यारह बजे दिन में हम लाइव रहें, साढ़े ग्यारह बजे। थोड़ा उससे पहले आप अपने जो भी पूजन भजन आपको अपना करना है आप अपना कर लीजिए। और आजकल तो मोबाइल सबके पास है, तो हम प्रयास करेंगे कि यूट्यूब चैनल पर हम लाइव रहें और उसमें हमारा जो मुख्य चैनल है उसे आप नोट कर लें, क्योंकि आप हमारे दो चैनल से जुड़े हैं, एक इंद्राक्षी धाम चैनल से जुड़े हैं और एक जुड़े हैं आप Prof.Dharmender sharma के नाम से। तो उसमें काफ़ी संख्या में लाखों में लोग जुड़े हैं। इसलिए जो हमें इंद्राक्षी धाम पर सुनते हैं तो कल प्लीज़ आप ध्यान रखें, साढ़े ग्यारह बजे प्रातःकाल आप Prof.Dharmender sharma वाले चैनल को ऑन कर लें, यूट्यूब चैनल को, उस पर हम आपके साथ लाइव रहेंगे। कुछ सत्यचिंतन आपके साथ रहेगा, भगवान का शुभ आशीष आपको प्राप्त हो ऐसा प्रयास करेंगे। और आप अपने घर में जहाँ भी जिस स्थिति में हैं, साढ़े ग्यारह से बारह के बीच का ये समय रहेगा, इसमें आप हमसे जुड़ें। और इसी के साथ साथ कुछ चैनल्स भी हैं जिन चैनल्स पर हमारा कल कार्यक्रम रहेगा। वैसे बहुत लंबा समय हो गया आप चैनल्स पे जाते नहीं हैं, बिजीनेस बहुत हो गई है, तो फिर भी एक कार्यक्रम छोटा सा दिया गया है चैनल्स पर, तो वो भी आप कार्यक्रम के अंत में उसकी पूरी सूची लिख लेना कि किस किस चैनल पर कल आप हमें देख भी सकते हैं। ठीक है, तो आइए अब समय हो चला है उस प्रांबा महती महाशक्ति से जुड़ने का जिसने आपको और हम सबको मिलाया है, एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा कर दिया है।
बिन जगजननी के, बिन भगवती के जीवन का उद्धार नहीं हो सकता। जिस भगवती को ब्रह्मा विष्णु महेश भजते हो, आप और मैं साधारण से मानव भजें तो सोने पे सुहागे वाली बात आ जाती है। आइए जुड़े हैं मां इंद्राक्षी मां दुर्गा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी वापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, हे भगवती आप अपना शुभ आशीष हमें प्रदान करें। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। देखो, आज तो बस यही मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जिन्होंने अब तक अपने कोई आध्यात्मिक गुरु ना चुने हों, कल का प्यारा सा दिन है, चाहे मिलकर के और चाहे केवल उनका नाम, चित्र, रूप ध्यान करके मानसिक संकल्प जैसे समझाया है लेकर के आप अपना गुरु वर्ण कर सकते हैं। अब बहुत लोग कहेंगे इसमें कि जब तक आपके गुरु ने आपको आज्ञा नहीं दी तो आप दीक्षा कैसे ले सकते हैं। गुरुदेव का हृदय बहुत द्रवित होता है।
आप भी तो अपनी तरफ से एक पहल करिए, आप भी तो कदम उठाइए। गुरु द्रोणाचार्य ने एकलव्य को मना कर दिया था, लेकिन एकलव्य हट्टी थे, है ना। पत्थर की मूर्ति बनाई, मूर्ति बनाई और मूर्ति बनाकर ही उनसे शुभ आशीष लिया और धनुर्विद्या में माहिर हो गए। मन में, क्योंकि आज के पर्यावरण में परिस्थिति के हिसाब से जीवन चलता है, ये आप सभी जानते हैं। अब कोई व्यक्ति विदेश में रहता है, कोई व्यक्ति बहुत दूर रहता है, सभी का मिलन अपने गुरुदेव से संभव नहीं हो पाता एक डेट में जाकर के मिलना। इसीलिए आप अपने गुरु के रूप को, यानी कि चित्र को मन में बसा करके संकल्प ले सकते हैं। मेरा यह व्यक्तिगत मानना है, बाकी सबकी अपनी अपनी सोच है कि गुरु भगवान तुल्य हैं। गुरु गोविंद खड़े काकू लागू पाए, सुना है ना। तो गुरुदेव ऐसे ही अमूल्य धरोहर हैं आपके लिए, इसलिए उनके लिए ज़्यादा विचार ना करें, बस उनका वर्ण करें, उन्हें आप धारण करें, उनके चरणों में अपने मस्तक को नवावें। कल साढ़े ग्यारह बजे से लेकर के बारह बजे के बीच में लाइव आने का प्रयास करेंगे। बाकी ईश्वर की इच्छा है सुबह के समय। और जिन चैनल्स पर आप कल हमें देख सकते हैं, सुन सकते हैं, वो भी आप चैनल्स नोट कर लीजिए। तेरह जुलाई शुभ टीवी सुबह नौ बजे, संस्कार टीवी सुबह साढ़े नौ बजे, सत्संग टीवी एक बजकर के चालीस मिनट वन फोर्टी पी एम। और बाकी तो हम आपसे रोज मिलते ही हैं, रोज आपसे बातें होती हैं, है ना। आप किसी तरह की चिंता ना करना, जीवन आपका सुंदर हो, सार्थक हो, आपकी समस्त मनोकामनाएं जगदम्बा पूर्ण करें, ऐसी आशा लेते हुए इस कार्यक्रम को आज यहीं समाप्त करते हैं। जय जय अम्बे।
गुरु जी से मैं तब से जुड़ा हूँ जब से वो एक चैनल आती थी पी सेवन, उसके उसी से मैं जुड़ा हुआ था। और गुरुदेव से हमारी जब मुलाकात हुई तो मैं आश्चर्यचकित रह गया जब उन्होंने हमसे बताया कि आपके साथ ऐसे ऐसे हुई, तो मैं इतना आश्चर्य हो गया कि इन्हें कैसे मालूम, और इतना बढ़िया इन्होंने बताया इन्होंने, जिसके वजह से मैं आज तक उनसे प्रभावित हूँ। और इनका बन-, बताने का शैली वगैरह इतनी बढ़िया है जो हम अपने क्लास के टीचर से भी उतना बढ़िया नहीं समझ पाते थे। ये हमें बहुत पसंद आई। और दूसरी बात कि इनके साथ जितने भी मैं जुड़ा, जब से जुड़ा रहा, जो भी समस्या आई, मैं बहुत ही अच्छा तरह से मेरे सॉल्व होते चले गए और आज तक हमारे मैं उनके आशीर्वाद से मैं बहुत सुखी हूँ।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।